आम आदमी पार्टी हिमाचल में घमासान मचा हुआ है। सूत्रों के अनुसार 50 से अधिक विधानसभा अध्यक्ष जिन्हें हाल ही में बर्खास्त किया गया है, कमेटी भंग होने के कारण वे पार्टी से या किनारा कर चुके हैं या फिर किनारा करने की सोच रहे हैं। इसका कारण ये है कि जिन अध्यक्षों ने डेढ़ दो साल से दिन रात लाखों रुपए खर्च करके काम किया, वो अब उन कार्यकर्ताओं से भी परे समझे जा रहे हैं जो चार छह दिन पहले पार्टी से जुड़े थे। मंडी जिला की अगर बात करें तो नाचन, सुंदरनगर, द्रंग में ये सब हो चुका है, जबकि बाकी जगहों में धर्मपुर, जोगिंदर नगर, सराज मंडी में भी यही हालत है। कुल्लू, शिमला, चंबा, हमीरपुर, बिलासपुर, ऊना, सोलन, सिरमौर में भी हाल कुछ ऐसा ही है, जबकि इन पुरानी विधानसभा कमेटियों से जुड़े लोग भी इसी तरह पार्टी या छोड़ चुके हैं या छोड़ने का मन बना चुके हैं। कार्यकर्ताओं में भारी गुस्सा दिल्ली से आई सभी टीमों के लिए है, क्योंकि अधिकतर लोग दिल्ली वालों की आओ भगत में लगना ही पार्टी का काम समझ रहे हैं। ऐसे में हिमाचल में तीसरे विकल्प का केजरीवाल का सपना अधूरा ही रह जाएगा और पहाड़ पर झाड़ू का हाँफना तय हो जाएगा। सवाल ऐसे में ये है कि क्या पार्टी योग्य उम्मीदवार भी ढूंढ पाएगी या हारे नकारे लोगों से ही काम चलाया जाएगा। सभी अड़सठ विधानसभा में पार्टी को उम्मीदवार भी मिल पाएंगे, ऐसा भी संभव होता हुआ फिलहाल नजर नहीं आ रहा है, जबकि बहुत से लोग जो दूसरी पार्टी छोड़कर आए हैं उनको भी घर वापसी की उम्मीद के सिवा कुछ सूझ नहीं रहा। लेकिन क्या उनकी घर वापसी हो पाएगी, ये भी फिलहाल मुश्किल लग रहा है। सूत्रों की माने तो पार्टी में फिलहाल चमचागिरी चरम पर है। दिल्ली से आई टीमें विशेष रूप से चमचागिरी से ही खुश है, जिससे अधिकतर कार्यकर्ता तंग है। हर विधानसभा में दिल्ली से आए दो चार लोग बैठे हैं। राज्य स्तर पर तो हालात और भी बुरे हैं। राज्य कमेटियां बनी तो है, मगर उनकी कोई सुनवाई तक नहीं हो रही। उनकी कोई भी बात सुनने को दिल्ली वाले तैयार नहीं हैं। मंडी के कार्यक्रम में एक तरफ जहां मुख्य अतिथि संदीप पाठक 12 बजे के बजाय शाम को 5 बजे पहुंचे, वहीं महिला प्रदेश अध्यक्षा को मंच पर कोई जगह नहीं मिल पाई, जिससे उनकी नाराजगी भी खुलकर जग जाहिर हुई। ऐसे में नजदीक ही चुनाव जब आने को है तो पार्टी क्या करेगी, कहना मुश्किल है। पार्टी के लिए स्थिति बहुत खराब हिमाचल प्रदेश में होती जा रही है।